आखिर कौन है ये तीन शातिर अपराधी जो रात को बन जाते हैं पुलिस वाले? नमस्कार, मैं हूं प्रिंस गुप्ता और आप देख रहे हैं न्यूज़ चौबीस। अभी मैं मौजूद हूं Katihar गेराबारी मुख्य मार्ग पर और इसी मार्ग को तीन शातिर अपराधी बना लेते हैं अपना अड्डा। रात को बन जाते हैं पुलिस वाले। ये अपराधी जिस कार का इस्तेमाल करते हैं उस कार का नाम है टाटा टियागो। आगे पीछे पुलिस का भौकाल, पुलिस के स्टिकर और लोग इनके चपेट में भी आ जाते हैं। अब सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर पुलिस को देखकर डर जाते हैं लोग और इन्हें दे देते हैं मुंह मांगी रकम। लेकिन जैसे ही मामला प्रकाश में आया, Katihar एस पी जितेंद्र कुमार ने इस मामले को बड़े गंभीर से लेते हुए कोढ़ा थाना अध्यक्ष के साथ एक टीम बनवाई और इन तीनों को मौका वारदात से हिरासत में पुलिस ले ली। जी हां, जब मौका वारदात पे पुलिस पहुंची तो इन्हें मिला एक टाटा टियागो कार और उस कार में कुछ धारदार हथियार और डंडे। तीनों पर आधा दर्जन से भी अधिक गंभीर मामले हैं, जिसमें चोरी, डकैती, लूट, मर्डर और आर्म्स एक्ट ऐसी धाराएं लगी हुई है। लेकिन Katihar पुलिस बड़ी समझदारी से इन तीनों अपराधी को गिरफ्तार कर लेती है और अब ये तीनों अपराधी जेल के सलाखों के पीछे।
कल जो है कुछ सूचना मिली थाना अध्यक्ष को कि पुलिस का लोगो यूज करके कुछ लोग जो है गाड़ी को रोक करके जो है रंगदारी वगैरह घटना का अंजाम दे रहे हैं। तो उसमें त्वरित गति से खदेड़ करके उनको पकड़ा गया, जिसमें गौरव कुमार है, विक्रम है और सा, मोहम्मद साहिल है। इन लोगों को गिरफ्तार किया गया है विधिवत। इसमें एक टाटा टियागो कार है जिसमें पुलिस का लोगो है और ये लोग मतलब पुलिस का वो यूज कर रहे थे। और इसमें कुछ तीन मोबाइल है, एक चाकू भी है। इसमें जो गौरव कुमार है, इसके ये पहले से ही जो है तीन सौ दो मतलब मर्डर केस में ये चार्जशीटेड है। मोहम्मद साहिल जो है ये एक आदतन अपराधी है। इसके पास आर्म्स एक्ट के, चोरी के बहुत सारे इसमें अभी तीन घटनाएं जो है इसके आपराधिक इतिहास है, ये तीन घटना घटनाएं इसके दर्ज हैं।